है लो दोस्तो आज वीडियो में हम बात करेंगे सर्वेंग सेकन्ड के 7वें चैप्टर के बारे में जो है जीपीएस जिसे करते हैं Global Posturing Surveying इसका Pulparm है Global Posturing Surveying ठीक है ये फिप्थ समेस्टर स्टुडेंट का स्लेवस है ठीक है सर्वेस सेकेंड तो इसके बारे में आज हम डिसकुस करते हैं तो बेसिक जान लेते हैं सबसे पहले जीपियस क्या होता है जीपियस मूल रूपस में नौ संचालन छेत्र में से उत्पन एक सारभोमी किस्तितिक सर्वेचर प्रडाली है जिसका फुल फार में गलोबल पोस्टनिंग सर्वेइंग सिस्टम सारभोमी किस्तितिक सर्वेचर प्रडाली ठीक है जीपियस अच्छरों का लगो रूप है इसके पूर्ड सब देस्परकार है नेविगेशन सिस्टम बित टाइम एंड रनिंग गलोबल पोस्टनिंग सिस्टम नो संचालन के समय वास संदेखर प्रडाली सारभोमी किस्तिक प्रडाली इस प्रडाली को अमेरिका ने सन 1973 में विक्सित किया था रूस चीन जापान देश भी जीपियस प्रडाली विक्सित कर रखें सबसे पहले अमेरिका ने विक्सित किया था कब किया था उनी सो तीहत्तर में ठीक है तो यह जीपियस के बारे में गाइस बताया गया है वीडियो रोक करके आप इसको अच्छे से रीड कर लीजिए ठीक है उसके बाद जीपियस के तीन खंड होते है पहला अंत्रिच खंड दूसरा नियंत्र नियंत्रड खंड तितरा उपयोगी अभी गराहड खन ठीक है यह theoretical चीजे पढ़ लीजिए इसको अच्छे से ठीक है यह GPS के बारे में बताया गया है आप इसको अच्छे से read कर लीजे ठीक है यह GPS के उपग्रा है और GPS के उपग्रा समूम है ठीक है यह आप अच्छे से वीडियो रोक करके read कर लीजे ठीक GPS में क्या क्या चीजे important है उसको मैं भी आपको बता दूँगा यह क्योवल theoretical चीजे है आप पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं ठीक है रोक करके वीडियो आप इसको पढ़ लीजे important जो है उसको मैं भी डिसकस कर लूँगा उसके बारे में ठीक निर्देशंग प्रडाली क्या होती है ठीक इसको अच्छे से आप रीडि कर लीजे GPS मापन की तकनीक कौन-कौन से यह बताया गया है उसके बाद ध्यान देने योग बिंदू कौन-कौन से उसके बारे में बताया गया है आप यहां से important हो जाता है GPS से जो आपकी बीटी उपी में question पूछा जाता है GPS की उपी हो क्या है इसको रट लीजिए यह आएगा exam में ठीक उसके बाद GPS के सर्वेचर प्राली के lab क्या क्या है यह भी important है आपकी exam में पूछा जाता है ठीक पढ़ लीजिए अच्छे से इसको उसके बाद GPS के प्राली के दोस्त क्या क्या है GPS से सर्वे करने के दोस्त क्या क्या है उसके बारे में बताया गया है ये तीन चीजे जो है important है आपके exam के पर पर से ठीक है GPS से पहला क्या है GPS के उपयोग क्या है GPS के लाब क्या है GPS के दूस क्या है ठीक इन तीजों चीजों को अच्छा से read कर लीजिए इस प्रकार से आपका ये साथवा चैप्टर खतम हो जाता है ठीक और अब हम अपने आने वाले नेक्स लेक्टर में आठवे चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे जो है सुदूर संबेधन पढ़ा ली ठीक है remote sensing system ठीक और अगर साथवे चैप्टर में आप में कोई चीज समझ में नहीं आई है तो comment box में comment कर देना उसका अलग से वीडियो आपको मिल जाएगा ठीक है तो आने वाले नेक्स लेक्टर में हम आठवे चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे ठीक तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए जैहन जैवारत